नमस्कार, मैं हूं विक्रम उपाध्याय और आप देख रहे हैं वन इंडिया। सबसे महत्वपूर्ण खबर इस समय जो आ रही है वो है वन नेशन वन इलेक्शन की। केंद्रीय कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को पास कर दिया है और देश में एक आम सहमति बनाने की कोशिश भी की जा रही है ताकि वन नेशन वन इलेक्शन का ये फार्मूला जो है तय हो जाए और अगले चुनाव यानी अगले आम चुनाव दो हज़ार उनतीस तक जो चुनाव होने वाले हैं उसमें कम से कम वन नेशन वन इलेक्शन का और एक, एक, एक उसका व्यवहारिक प्रक्रिया का टेस्ट भी कर लिया जाए। मेरे साथ इस समय भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्याम जाजू जी हैं, जो वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं और प्रमुख भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में से एक हैं। नमस्कार श्याम जी।
नमस्कार।
प्रधानमंत्री मोदी की तमाम नई सोच के अनुरूप एक सोच यह भी है कि भारत में वन नेशन वन इलेक्शन हो, लेकिन क्या प्रैक्टिकली ये संभव दिखता आपको?
वन नेशन वन इलेक्शन ये विषय हिंदुस्तान में कोई नया नहीं है, इसकी चर्चा काफी सालों से चल रही है। अभी नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के नेतृत्व में एक समिति गठित की गई थी। उस समिति ने अपना रिपोर्ट दिया था और उसका इंप्लीमेंटेशन और एग्जीक्यूशन का काम अब होने जा रहा है। कल देश की कैबिनेट ने उसको मंजूर कर दिया है और मुझे ऐसा लगता है भारत जैसे लोकतंत्र वाले देश में इतना बड़ा देश और अलग-अलग प्रकार के मौसम, इन सब प्रक्रियाओं को ध्यान में लेते हुए पूरा देश का पांचों ही साल अलग-अलग चुनाव चलते रहते हैं, ये देश के विकास के लिए ठीक नहीं है। देश wider interest of the nation, यह आवश्यक है कि इस खर्चे में भी बचत हो, लोगों के टाइम में बचत हो और पूरे देश का जो माहौल चुनावी पांचों साल रहता है उसमें मर्यादा है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि वन नेशन वन इलेक्शन ये हिंदुस्तान की जरूरत है, यहाँ के लोकतंत्र की आवश्यकता है।
ये बात ठीक है कि सोच अच्छी है, नई है, और आप जो कह रहे हैं कि अगर एक तरह से एक देश में एक चुनाव हो जाए तो पैसे की बचत होती है, लेकिन आप देखेंगे यहाँ इतनी सारी राज्य सरकारें हैं, सबका कार्यकाल अलग-अलग है, सब में अलग-अलग राजनीतिक पार्टियां शासन कर रही हैं, सब इस पे सहमत हो जाए, ये आपने कैसे सोच लिया?
इस देश में 1951 से 1967 तक विधानसभा और लोकसभा चुनाव साथ में ही होते थे। उसके बाद ये थोड़ा डिरेलमेंट होने के बाद फिर अलग-अलग शेड्यूल बनने लगे और इसमें फर्क आया है। मुझे ऐसा लगता है एक बार शुरुआत में कहीं तो भी किसी को तो भी आगे पीछे होना पड़ेगा, पर पूरे देश के यूनिफॉर्म इलेक्शन होना ये कोई कठिन बात नहीं है, ये होते आया है और उसका कोड ऑफ कंडक्ट लगता है, पूरे देश की यंत्रणा उसमें लगती है, विकास के काम ठप हो जाते हैं और देश का पैसा, टाइम, ये सब जो खर्चा होता है उसके लिए ये सॉल्यूशन निकला है। इसमें कोई व्यक्तिगत पार्टी का एजेंडा नहीं है, ये देश का एजेंडा है। मुझे ऐसा लगता है कि ये नेशनल एजेंडा होने के कारण नेशन फर्स्ट मानकर सभी पार्टियों की सहमति इस पर होनी चाहिए।
श्याम जी, रामनाथ कोविंद कमेटी ने सुझाव दिया है कि एक इलेक्शन एक नेशन के साथ शुरू करने से पहले हमको कम से कम 18 जो है संविधान में संशोधन करने पड़ेंगे। संवैधानिक संशोधन के लिए आपको मालूम है टू थर्ड मेजोरिटी की आवश्यकता होती है। इसमें सवाल खास करके मैं ये जोड़ रहा हूँ कि जो राहुल गांधी और प्रधानमंत्री मोदी के बीच में जो समीकरण है, जिस तरह की है एक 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 जो है मान, मानसिक जो है एक वैमनस्य की स्थिति है, उसमें क्या आपको लगता है कि कांग्रेस जो है कहीं तैयार होगी इस काम के लिए?
मुझे ऐसा लगता है कि देश के हित के लिए कौन पार्टी आगे आ रही है, कौन विरोध कर रहा है, ये देश की जनता के सामने आने वाला है। ये पार्टी कोई एक पार्टी का व्यक्तिगत एजेंडा नहीं है, काफी पार्टियां इससे सहमत भी है। हाँ, कई पार्टियां अपनी व्यक्तिगत राजनीति के लिए कुछ ना कुछ कारण निकाल कर इसको विरोध कर रहे हैं।
जी।
मुझे ऐसा लगता है कि कठिन कोई बात नहीं, कोई भी परिवर्तन एक रात में नहीं आता है। परिवर्तन के लिए फिर कितनी अमेंडमेंट करने की बात हो, उसमें रास्ता निकालने की बात हो, ये जो भी कुछ करना पड़ेगा वो करना चाहिए और देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, देश के हित के लिए ये पारित होना चाहिए।
अभी खबर मैंने देखी है कि एक राजनीतिक कमेटी भी आपने बनाई है, भारतीय जनता पार्टी ने बनाई, जिसमें राजनाथ सिंह जी प्रमुख रूप से, जिनका काम ही दिया गया है कि वो विपक्ष के साथ एक सहमति बनाएं, विपक्ष के साथ बातचीत करें। लेकिन आप देखते हैं कि लोकसभा के संचालन के लिए कोई कमेटी बनती है, कोई बातचीत होती है, वो अगर लागू नहीं होती तो देश में इतना बड़ा परिवर्तन हो रहा है, वो कैसे लागू हो? क्या देखते हैं आप, क्या परिवर्तन होना चाहिए इनके कांग्रेस या बाकी विपक्षी पार्टियों के मानस में क्या परिवर्तन होना चाहिए, ये जरूरी है लोगों को बताना।
लोकतांत्रिक व्यवस्था में तो इस बात का स्वागत होना चाहिए। ये बात हम थोपना नहीं चाहते, लोगों पर हम ये इम्पोज नहीं कर रहे। लोगों को सहभागिता लेकर, लोगों का मत जानकर ये कमेटी ने भी देश के कई विचारवंत, नॉन पॉलिटिकल लोग, पॉलिटिकल नेता, सभी पार्टियों के नेताओं से सहमति बनाकर, सबसे वार्तालाप कर कर, संवाद कर कर ये अपना रिपोर्ट दिया था और अब वो रिपोर्ट एग्जीक्यूशन लेवल पे आ रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि राजनाथ जी के नेतृत्व में जो भी काम इस पार्टी ने किया है और सबसे सहमति बनाने के लिए जो प्रक्रिया शुरू हो रही है, इसका भी स्वागत होना चाहिए।
श्याम जी, कोई ऐसा आप राजनीतिक उदाहरण दे सकते हैं ये 10 साल के शासन में किसी एक मुद्दे पे कांग्रेस, विपक्षी पार्टियां और भारतीय जनता पार्टी आई हो जो इस मुद्दे पे आपको आती हुई दिखाई दे रही है?
ये देश का दुर्दैव है, हर विषय पर राजनीति और राजनीतिक रोटियां सेकने का विषय मन में रखकर उस पर रिएक्शन देना, इसी के कारण ये सब मतभेद हो रहे हैं। नहीं तो इसके पहले तो ऐसे कई उदाहरण हैं कि जब अटल जी थे देश के प्रधानमंत्री और नरसिंह राव भी जब प्रधानमंत्री थे और अटल जी विपक्ष के नेता थे, तो ऐसी कई बातें होती थी कि देश को ध्यान में रखते हुए दोनों मुख्य पार्टियां एक मत पर आती थी और मुझे ऐसा लगता है कि वो आनी चाहिए। देश की जनता के सामने हो जाएगा किसका एजेंडा क्या है, कौन क्या चाहता है, किसके मन में क्या है और इस एजेंडे के पीछे हिडन एजेंडा किसका क्या है, ये देश की जनता के सामने आ जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि सबको इसका स्वागत करना चाहिए।
इस कांग्रेस प्रेसिडेंट खड़गे ने अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए कहा कि इस देश में संभव ही नहीं है ये लोकतंत्र के खिलाफ भी है और संविधान के खिलाफ भी है। अब आप क्या कहेंगे इसमें भारतीय जनता पार्टी के नाते?
370 कलम के समय भी लोग ऐसी चर्चा कर रहे थे, 35 ए के टाइम भी लोगों ने ये चर्चा की, पर इस देश के लोगों ने इसको स्वीकारा और करके दिखाया। तो मुझे लगता है असंभव कोई बात नहीं है। एक विल पावर की आवश्यकता है और डिटर, डिटर्मिनेशन की आवश्यकता है। ऐसे डिटर्मिनेशन के माध्यम से निश्चित रूप से यह एजेंडा साकार हो सकता है।
श्याम जी, राजनीतिक जो है एक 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 आपसी सहमति बनाने से पहले एक व्यवहारिक सहमति भी जरूरी है। और अचानक इस समय जो है मैं देख रहा हूँ खड़गे जी ने दो दिन पहले चिट्ठी लिखी, प्रधानमंत्री को कहा राहुल गांधी के बारे में तमाम बातें आप कर रहे हैं, अनर्गल बातें कर रहे हैं, ये आपकी सहमति है, लोग उनको मारने की बात कर रहे हैं। आज जो है भारतीय जनता पार्टी के प्रेसिडेंट उन्होंने भी एक चिट्ठी लिखी है, उसमें भी कहा है कि कांग्रेस के तमाम लोगों ने प्रधानमंत्री के बारे में कहा है, मौत का सौदागर कहा है, राहुल गांधी ने डंडे से पीटने की बात कही है। तो माहौल तो एक बिल्कुल कड़वाहट में है ना सर, तो किस तरह से राजनीतिक स्थिति में आप देख रहे हैं कि इसमें जो है इतना बड़ा काम हो जाएगा?
इस प्रकार का द्वेषपूर्ण वातावरण ये देश की जनता कभी पसंद नहीं करती।
जी।
देश में सौहार्द का वातावरण होना चाहिए, शांति का वातावरण होना चाहिए। विपक्ष और विधायक विपक्ष उसका देश स्वागत करता है, पर केवल अपनी राजनीति के लिए जो विरोध करते हैं वो जनता के सामने एक्सपोज हो जाते हैं और उसकी कीमत भी उस पार्टियों को चुकानी पड़ती
एक और लोग बात कहते हैं इलेक्शन कमीशन की भूमिका में, ये इसमें इलेक्शन कमीशन की भूमिका यानी केंद्रीय इलेक्शन कमीशन की, स्टेट कमीशन की बड़ी भूमिका है। और विपक्ष लगातार ये कह रहा है कि आप जो है इलेक्शन कमीशन को जेब में रख के चलते हैं, आप अपना जो है वो जो ईवीएम जो है टैंपर करके चुनाव जीतते हैं। फिर वो ये इलेक्शन कमीशन पे भी आप बात आती है कि वो कैसे तैयारी करेगा जब राजनीतिक दलों की उसको सहमति नहीं मिलती है।
है। ऐसा है, कोई भी नया टारगेट अगर लिया तो उस टारगेट के लिए जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए वो खड़ा करना देश का काम है। खर्चा बढ़ेगा, एक टाइम बढ़ेगा, वो कायम की कैपिटल इन्वेस्टमेंट होने वाली है, बाकी लॉन्ग टर्म खर्चा बचने वाला है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैन पावर, ह्यूमन आवर्स, पैसा और देश की संपदा, सबकी बचत इसमें होनी है। और एक अच्छा वातावरण बनने के लिए, देश के विकास के लिए एक छह महीने में सब चुनाव खत्म करके पांच साढ़े चार साल विकास के काम भी चलेंगे, देश की तरक्की होगी, देश आगे बढ़ेगा।
एक आखिरी सवाल पूछता हूं मैं आपसे कि क्या प्रधानमंत्री और राहुल गांधी के बीच में कोई आप इसमें बैठक या सहमति होती दिखाई दे रहा है आपको, या लग रहा है कि ये दोनों को बैठना चाहिए?
निश्चित रूप से इस विषय के लिए जिन जिन लोगों को आवश्यकता है उन सबको साथ बैठकर देश के हित में विचार करना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्याम जाजू जी, जिन्होंने खुलकर अपने विचार रखे और एक देश और एक चुनाव के बारे में क्या-क्या संभावनाएं हो सकती है उसका उन्होंने बखूबी बयान किया।